हरे कृष्णा मैं हूँ जोट साचार डॉक्टर विंतर पाठी आप देख रहे हैं लग्क गुरुकारक्रम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आप करेंगे भी राज के आके लिए नवकरी मिले जागी अस्तुनातर का योग है नाए तरह में किलकारिक असा सब भी बताने वाले हैं। और नयत तरह का क्या कारे हो सकता उसके बारे ौहाज आपको बताइंगे आपके लिए सुबंक क्या है। सोगरंग क्या होगा और आग को सवस्दानी के अपर रत्त्म है उपाताई क्या करना है ये सारी बाते हैं की जानकारी हम आपको देंगे जदी आपको मेरा कारक्रम पसंद आ रहा था वीडियो को लाइक करें और सेयर करें आपको जोतिस से समंदित कोई भी जिग्यासा है कोई मन में प्रशन है तो आप क्या करें की इन बाक्स में जाएं sleeps अपना नाम लिखें जंदेती लिखें जंद समय जनल्सतान लिख करके मुझे भीजएं ताकि हम आपके प्रशनों का उतर दे सकें अब आईए हम बात करते हैं ब्रिश राश की जातकों के लिए कि जो ब्रिश राश की जातक हैं आज का दिन आपके लिए कैसा होने वाला है तो जो ब्रिश राश की जातक हैं उनकी लिए आज का दिन थोड़ा सा आज आप कोई भी कारे करते हैं तो सोच समझ करके करें बेना स ग sharply. आपको मिलेगां सार को जिस अफरकु आगे बढ़ सकता हैं आज न्य तरह को प्यापार नैंब को सरकारी नोक्री और अन्य कारी में आज आपको स्थालाब लेने की आलगाश्य का परित्याक करना है प्लानिंग करके अगर कोई करते हैं तो अपने को थोड़ा सा फोकस हो करके और इनर्जी लेवल अपना अच्छा बढ़ा करके कारे करना है कई बार लगता है कि इनर्जी लेवल आपका साथ नहीं दे रहा है आप विभिन प्रकार के चिंताओं में घीरे रहते हैं तो यह आपके लिए ठीक नहीं है तो आपको अगर कोई प्रकति करना कोई नहीं तरह कारे करना तो चैनलाइज हो करके करना आपके लिए बेहतर होगा जैदि आज आप किसी परिक्षा के एक्जाम दिये हैं तो उसमें सफलता मिलेगी जैदि आप लेखक हैं शाहित्यकार हैं फिल्में दुनिया में अगर आप का दिन सरवाधिक बेहतरीन हैं जैदि आज आप इसकी शुरुबात करते हैं तो आज आपको काफी लाब मिलेगा और यह सपद प्रतिष्ठा में आपके ब्रिधी का भी योग बन रहा है और आपकी जो बहुत दिनों से चली आ रही परिशानिया है चाह आर्थिक संकट हो चाहे घर से समध्य समस्या है समझ समस्याओं का समूल समधान होने का योग बन रहा है आज आपको सवधानी क्या ब्रतनी है सवधानी ये ब्रतनी है कि अपने को चैनेलाइज करना है और कारे की शुरुवात करने की जूरत है उपाय क्या करना है आज आपको आज आपको क्य करने की अरादना करना है और सफेद वस्तो का नान करना आपके लिए अच्छा रहेगा और कोई भी गरीब महिला हो तो उसको भोजना जरूर करावें और अगर कोई गरीब विद्यार थे उसको पढ़ाय लिखाई की भी व्योस्था करें आपके लिए बहतर होगा आपके कर दो